इस वीडियो में हम Zerodha vs Upstox का एक डिटेल्ड कंपैरिजन करने वाले हैं, जिसको देखने के बाद आप ये डिसाइड कर पाओगे कि आपके लिए Zerodha ज़्यादा सूटेबल है या फिर Upstox. वीडियो का कंपैरिजन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरे खुद के जो फाइव अकाउंट्स हैं यहाँ पे Zerodha में, Upstox में, एंजल वन में, फाइव पैसा में एंड ग्रो में भी, तो सभी को मैंने पर्सनली यूज़ किया है। तो जो भी चीज़ें आप देखोगे मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करूँगा, और साथ में अगर आप मोबाइल पे ट्रेड करते हो तो किसका इंटरफेस किस तरीके से है वो भी यहाँ पे दोनों वीडियोस को यहाँ पे मैं लास्ट में एक क्लिप प्ले करके दिखाऊंगा। वीडियो को पूरा देखना अगर आप अकाउंट खोलने का प्लान कर रहे हो तो सही डिसीज़न लेना। यहाँ पे बात करते हैं Upstox का और Zerodha में से दोनों में से बेटर कौन है। देखिए, इस चीज़ का आंसर आपको इतनी आसानी से नहीं मिलेगा। आप ये डिसाइड करोगे अपनी ज़रूरत और अपनी नीड के हिसाब से आपको किस सेगमेंट में ट्रेड करना है, कितना ट्रेड करना है, कितने अमाउंट से करना है, ये सारी चीज़ें मैटर करेंगी। थोड़ा बहुत आपको चार्जेस में, अकाउंट ओपनिंग के फीस में कुछ वेरिएशन मिलेगा, तो वहीं पे आपको ये भी देखने को मिलेगा जो ब्रोकरेज में थोड़ी बहुत चेंजेस होंगी, थोड़ी बहुत आपको वेरिएशंस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं स्टार्टिंग में सबसे पहले Zerodha एंड Upstox की बात करें तो जो ईयर ऑफ इनकॉर्पोरेशन है, Zerodha ने स्टार्ट किया था अपने आप को जो 2010 में। वहीं पे Upstox की जो फाउंडेशन, जो ईयर ऑफ इनकॉर्पोरेशन है वो 2012 यानी 2011 से 12 के बीच में इन्होंने स्टार्ट कर लिया था। मतलब एक दो साल बाद Zerodha के इन्होंने स्टार्ट कर लिया। अब ऑफिसेज़ की बात करें, ब्रांचेज़ की बात करें तो नो डाउट Zerodha के ब्रांचेज़ ऑल ओवर इंडिया में काफ़ी ज़्यादा हैं। जो इन नंबर्स की बात करूं 22 प्लस है। ये फिगर्स चेंज हो सकते हैं टाइम टू टाइम, क्योंकि जो अभी मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है इंटरनेट से मैं वही चीज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और जो Upstox के ब्रांचेस है वो फोर प्लस है, अभी ये बढ़ भी चुके होंगे, तो इसलिए आप ये, ये श्योर है कि Zerodha के ब्रांचेस ज़्यादा हैं Upstox से। ठीक है, ये चीज़ें क्लियर हो गई। अब बात आती है कि यहाँ पे सबसे जो मेन चीज़ है, जो भी आदमी मतलब नया अकाउंट ओपन कर रहा होता है उसमें प्रॉब्लम ये रहती है कि हमें अकाउंट कहाँ पे ओपन करना है। तो उसमें क्या होता है कि अकाउंट ओपनिंग चार्जेस क्या रहेंगे। अकाउंट ओपनिंग चार्जेस Zerodha की बात करते हैं तो जो अकाउंट ओपनिंग आपके चार्जेस लगते हैं यहाँ पे ट्रेडिंग के अकाउंट के जो ओपनिंग चार्जेस हैं वो यहाँ पे आपका टू हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करना पड़ता है जब भी आप अपना अकाउंट नया यहाँ पे ओपन करते हो। और वहीं पे अगर Upstox की बात कर लें तो अकाउंट ओपनिंग चार्जेस यहाँ पे क्या है, ज़ीरो है। Upstox आपसे अकाउंट ओपनिंग चार्जेस कुछ भी नहीं लेता है। लेकिन यहाँ पे ये मत देखना कि यहाँ पे दो सौ लग रहा है, यहाँ पे ज़ीरो लग रहा है, तो आपके लिए ये Upstox बेटर है। देखिए, ये चीज़ों को आपने नहीं कंसिडर करना है। अगर ट्रेडिंग करना है तो आपको बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ेगा। आप नए हो तो ये चीज़ें आपको थोड़ा सा मतलब डाइवर्ट कर सकते हैं, इस वीडियो को पूरा देख करके जाना। फोर्थ पॉइंट पे हम बात करने वाले हैं एएमसी होता है एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस बोल देते हैं, फिर अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस बोल देते हैं। Zerodha में हर साल पहले साल के बाद जो आपका आएगा थ्री हंड्रेड रुपीज़ आपका पर ईयर यहाँ पे पे करना पड़ेगा एएमसी का खर्चा। Upstox यहाँ पे आपसे Upstox भी लेगा डेढ़ सौ प्लस जो भी यहाँ पे टैक्सेस एप्लीकेबल होंगे वो। बात कर लेते हैं इसके बाद में ब्रोकरेज की। अब यहाँ पे मेन पॉइंट जो आता है वो ब्रोकरेज की बात आ जाती है कि भाई कई बार क्या होता है ना कि जब हम ट्रेड करते हैं, जैसे कि नया आदमी स्टार्ट करता है, अगर आपने मान लीजिए सौ दो सौ का प्रॉफिट निकाला तो बाद में आपको पता चलता है भाई सौ दो सौ आपने प्रॉफिट निकाला और तीन सौ तो आपकी ब्रोकरेज बन गई, चार सौ तो आपकी ब्रोकरेज बन गई। अगर आप सोच रहे हो कि छोटे छोटे ट्रेड्स लेने हैं तो भैया जितना प्रॉफिट कमाओगे उससे ज़्यादा आप कंपनी को ब्रोकरेज पे कर दोगे। ध्यान से समझना इन सभी चीज़ों को, ऐसी वीडियो आपको और कहीं नहीं मिलने वाली, क्योंकि मैं पर्सनली इन सभी चीज़ों को यूज़ करता हूँ तो मैं आपको ज़्यादा बेटर मुझे लगता है कि मैं बता सकता हूँ, क्योंकि परफेक्ट तो कोई भी नहीं होता, बहुत सारी चीज़ें मैं ही मिस कर जाऊँगा, छोड़ दूँगा, तो वो आप कमेंट में पूछ सकते हो। ब्रोकरेज की बात कर लेते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ यहाँ पे दो तरह की ट्रेडिंग्स होती हैं इक्विटी में, अगर जैसे बात करें इंट्राडे एंड डिलीवरी। पहले हम डिलीवरी से स्टार्ट करते हैं। डिलीवरी में आपसे Zerodha क्या लेगा? ज़रूर डिलीवरी का मतलब क्या है कि अगर आप आज कोई भी स्टॉक रखते हो, उसको दो दिन रखो, चार दिन रखो, दो साल रखो, जब तक मर्जी रखो, इसमें आपका कितना फीस लगेगा। अब यहाँ पे देखिए ध्यान से, Zerodha आपसे कितना चार्ज लेगा पर ट्रेड? ज़ीरो, कोई रुपया नहीं ले रहा है Zerodha आपसे। लेकिन Upstox की बात करूँ तो Upstox आपसे लेगा rupees twenty per order, rupees twenty per order. अगर आपने दस ट्रेड्स भी ले लिए तो दो सौ रुपये का यहाँ पे आपको चार्ज देना पड़ेगा डिलीवरी के ऊपर भी, रुपीज़ ट्वेंटी और टू पॉइंट फाइव परसेंट, दोनों में से जो भी कम होगा वो लेंगे ये। ओके, तो यहाँ पे देखिए Zerodha आपसे चार्ज लेने वाला है डिलीवरी ट्रेड के लिए भी। अब बात कर लेते हैं इंट्राडे की। इंट्राडे में क्या है कि जो सेम डे में हम ट्रेड्स लेते हैं, आज खरीदा और स्टॉक को हमें आज ही बेचना पड़ेगा। ओके, मोस्ट ऑफ जो यूज़र इंटरेस्ट दिखाते हैं वो ज़्यादातर इंट्राडे में दिखाते हैं, लेकिन सेफ है वो डिलीवरी ट्रेडिंग रहती है। अब यहाँ पे हम बात करें Zerodha का। इंट्राडे के लिए Zerodha आपसे चार्ज करेगा ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री, दोनों में से जो भी कम रहेगा वो आपसे अमाउंट चार्ज की जाएगी। Upstox की बात करें तो यहाँ पे इंट्राडे के लिए आपको क्या लगेगा, यहाँ पे भी ट्वेंटी रुपीज़ और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव, दोनों में से जो भी कम होगा वो आपको यहाँ पे इंट्राडे के लिए चार्ज किया जाएगा। ओके, अब यहाँ पे बात कर लेते हैं ऑप्शंस की बात करते हैं। ऑप्शंस की बात करेंगे, ऑप्शंस भी यहाँ पे धीरे धीरे लोग ऑप्शंस की तरफ बढ़ जाते हैं, नए लोग हैं। अगर आप ऑप्शंस में जाते हो तो ऑप्शंस में यहाँ पे twenty rupees per order executed order, twenty rupees per executed order, ये ऑप्शंस के लिए है। सेम आपको मिल जाता है इसमें भी, Upstox में भी twenty rupees per executed order. Is that clear? तो यहाँ पे हमने बात कर इंट्राडे डिलीवरी का एंड ऑप्शंस का।
अब इसमें देखिए अगर ऑप्शंस में जाते हो तो ऑप्शंस में देखिए कि जैसे करेंसी के ऑप्शंस हैं, करेंसी के वैसे इन चीज़ों में बहुत कम डील करते हैं, करेंसी में करते हो अगेन ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर है, Upstox में भी twenty rupees पर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर है। करेंसी के फ्यूचर्स में अगर ट्रेड करते हो, करेंसी के फ्यूचर्स में, तो जो करेंसी का फ्यूचर्स है सी एफ, उसमें आपको यहाँ पे पड़ते हैं ट्वेंटी रुपीज़ और zero point zero three whichever is lower, और यहाँ पे ट्वेंटी पर ऑर्डर और zero point zero five whichever is lower. अब इससे आगे मैं ब्रोकरेज में नहीं जाने वाला हूँ, क्यों? क्योंकि इससे ज़्यादा कोई ट्रेड करता भी नहीं है। जैसे कमोडिटी ऑप्शंस हैं, कमोडिटी के फीचर्स हैं, वो मतलब स्पेशल चीज़ें आ जाती हैं जो कि बहुत ही कम लोग करते हैं। ओके, अब इसके अलावा कुछ अलग से चार्जेस भी पड़ते हैं, जैसे कि कुछ टैक्सेस होते हैं, स्टैम्प ड्यूटी होती है, वो बहुत माइनर से, मतलब माइनर से होते हैं, वो ऑलमोस्ट जो भी ये फीसेज रही वो ऑलमोस्ट टैक्सेस वगैरह का आपका सेम रहता है। मेन जो ब्रोकरेज है उसकी हमने ऑलरेडी यहाँ पे अब बात कर ली है। अब यहाँ पे ब्रोकरेज की बात हो गई, हर एक चीज़ की बात हो गई। अब बात आती है लेवरेज की। लेवरेज क्या होता है? लेवरेज का मतलब है अगर आपके पास मान लीजिए दस हज़ार रुपये हैं ट्रेड करने के लिए, इसका अभी हम कलर चेंज कर लेते हैं लेवरेज का, ये बहुत ही, अ, मतलब अट्रैक्ट करता है लोगों को। दस हज़ार आपके पास मान लो रुपए हैं, दस हज़ार में आप मान के चलो कितने स्टॉक्स खरीद लो। लेवरेज का मतलब क्या है कि आपके पास जितना पैसा उससे कहीं ज़्यादा पैसे का आप ट्रेड ले सकते हो। डिलीवरी में लेवरेज कितना मिलता है, चाहे Zerodha है चाहे Upstox है, वन टाइम यानी जो भी आपकी अमाउंट हो उतने से ही आप डिलीवरी की ट्रेडिंग करोगे, आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट इसमें कुछ नहीं मिलता है। इंट्राडे जब करते हो, पहले लेवरेज बहुत ज़्यादा मिला करती थी, अभी लेवरेज कितना है, फाइव टाइम्स है, यानी कि दस हज़ार है तो आप पचास हज़ार तक का ट्रेड ले सकते हो इंट्राडे में। सेम आपको मिलता है फाइव एक्स तक Upstox में। चीज़ें पहले बहुत ज़्यादा थी, शायद आपको लगेगा कि ये बंदा कम बता रहा है, लेकिन अभी कम हो गई हैं ये चीज़ें। तो इस तरीके से यहाँ पे लेवरेज की बात आ जाती है। अब इसके बाद में बात आती है कि इंटरफेस की बात करें, कौन सा इंटरफेस ज़्यादा बेटर है। देखिए पहली चीज़ तो आप ये समझ के चलिए, जिस भी ऐप को या जिस भी ब्रोकर को आप यूज़ करना स्टार्ट कर दोगे ना, वो आपको थोड़ा सा ज़्यादा ईजी टू यूज़ लगेगा। लेकिन जैसे कि मैंने सभी को यूज़ करा है तो Zerodha का जो इंटरफेस है वो मुझे कहीं ना कहीं थोड़ा सा बेटर लगता है। और ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मैं ये नहीं बोलता, ये मुझे बेटर लगता है, Zerodha मुझे थोड़ा सा बेटर लगता है इंटरफेस की बात करूँ तो। और ये भी अच्छा है, Upstox भी बहुत अच्छा है, इसमें भी मेरे इवन मेरी होल्डिंग्स Upstox में ही पड़ी हुई हैं। तो मैं तो क्या करता हूँ, सभी को मैंने रखा हुआ, कुछ को मैं यूज़ करता हूँ इंट्राडे के लिए, कुछ में मैंने अच्छे स्टॉक्स डाल रखे हैं जो कि मेरी होल्डिंग है। मतलब तीन चार अकाउंट्स तो मुझे लगता है अगर प्रोफेशनली इसको करना चाहते हो तो आप दो तीन अकाउंट्स रखिए, एक अकाउंट जिसमें आप सीखने वाले हो, एक अकाउंट जिसमें आप लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट रखने वाले हो, इन सब चीज़ों की तरह। तो इस तरीके से आप सभी चीज़ों को देखोगे और आप अब इजीली डिसाइड कर सकते हो आपको Zerodha या Upstox में अकाउंट खोलना चाहिए। मेरी मानो तो आप दोनों में खोल लो, ठीक है। Zerodha भी अच्छा है, Upstox भी अच्छा है। अदरवाइज जो जो हमने चीज़ें यहाँ पे देखी हैं, जो चीज़ें आपको यहाँ पे आपको अगर इंट्राडे करना है, डिलीवरी करना है तो डिलीवरी करना तो भाई Zerodha आपके लिए बेटर है। इंट्राडे करना है, दोनों में से किसी को भी चूज़ कर लो, तो लेकिन Upstox में थोड़ा सा आपको यहाँ पे महंगा पड़ने वाला है। और मतलब ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर है, विच एवर is lower है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव है। और बाकी की चीज़ जो हमने देख ली, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी। कोई डाउट क्वेश्चन कमेंट करके ज़रूर पूछिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।